Hello friends, welcome back to Technical Kewat ji youtube channel. दोस्तों आज हम फिर से लाइव ट्रेड करने वाले हैं XAU/USD पेयर में, यानी कि दोस्तों गोल्ड में ट्रेड करने वाले हैं। यहाँ से मुझे एक बाइंग अपॉर्चुनिटी दिख रही है। देखिए तो यहाँ से मैंने एक रेजिस्टेंस एरिया को ड्रॉ किया था। फाइनली मार्केट इस लेवल का ब्रेकआउट करने का यहाँ पे ट्राई कर रहा है। तो यहाँ पे सबसे पहली चीज़ तो आपको नज़र आ रही होगी, जो गोल्ड का ट्रेंड है वो अप ट्रेंड में, तो हमने यहाँ पे ट्रेंड को भी फॉलो किया है। ठीक है, मार्केट का एक छोटा सा करेक्शन था, उसके बेस पे यहाँ पे हमने ट्रेड किया है, मतलब करने का सोच रहे हैं। अभी यहाँ से हम ट्रेड को प्लेस करते हैं तो कुछ इस तरीके से हमारा स्टॉप लॉस काफ़ी अच्छा आ रहा है। एंड टारगेट की बात करें तो टारगेट ठीक है, इस लेवल का हम टारगेट दे सकते हैं। 182 का टारगेट मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है। इस लेवल का हम इजीली यहाँ से टारगेट दे सकते हैं। यहाँ पे इसके साथ साथ मेरा, मेरे पास और क्या क्या रीज़न है, मैंने किस तरीके से यहाँ पे एनालाइज किया है, वीडियो के एंड में हम सब कुछ समझने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखिएगा फ्रेंड्स। इस वीडियो से आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। लाइव मार्केट में हमें किस तरीके से एनालाइज करना होता है, किस तरीके से हमें स्टॉप लॉस एंड टारगेट रखना होता है, इसके बारे में आपको प्रॉपर नॉलेज मिलेगा। तो वीडियो पूरा देखिएगा और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर हिट करिएगा फ्रेंड्स, ताकि आगे आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो पाए। तो यहाँ से फ्रेंड्स मैं जो लॉट साइज यहाँ पे यूज करने वाला हूँ, छोटी लॉट साइज के साथ यहाँ से ट्रेड को मैं बाइंग में प्लेस करने वाला हूँ। यहाँ पे मैंने मेटा ट्रेडर 4 ओपन कर लिया है और यहाँ पे हम लॉट साइज को भी ऐड कर लेते हैं। Zero point zero seven lot size मैं यूज करूँगा क्योंकि गोल्ड में ट्रेड कर रहे हैं। फाइनली दोस्तों यहाँ से मैंने ऑर्डर भी प्लेस कर दिया क्योंकि यहाँ से देखिए मार्केट थोड़ा सा बुलिशनेस यहाँ पे शो कर रहा है। तो फाइनली ऑर्डर मैंने यहाँ से प्लेस कर दिया। इस लेवल के आसपास हमारा एंट्री हुआ है, इस लेवल के आसपास यहाँ से हमारा एंट्री हुआ है। देखिए तो मार्केट का एक अप ट्रेंड है, मार्केट यहाँ से अभी बुलिशनेस भी शो कर रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मार्केट ने एक ग्रीन कैंडल बनाई है। नेक्स्ट जो ग्रीन कैंडल बनाएगा तो इजीली दोस्तों यहाँ पे हमारा टारगेट भी अचीव हो सकता है। अगर अभी प्रॉफिट की बात करें तो three dollar, two dollar, three four dollar के आसपास हमारा यहाँ पे अभी प्रॉफिट शो कर रहा है। तो लेट्स सी गाइस, देखते हैं आगे मार्केट किस तरीके से परफॉर्म करता है, क्या हमारे स्टेट में प्रॉफिट होता है या फिर स्टेट में हमारा लॉस होता है। जैसे कि दोस्तों प्रीवियस वीडियो अगर आपने देखी है तो कल के दिन हमारा 27 डॉलर का लॉस हुआ था। तो लेट्स सी आज देखते हैं हमारा प्रॉफिट होता है या फिर लॉस होता है। मैं आपको अपडेट करता हूं, आप वीडियो में बने रहिए। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करिए फ्रेंड्स।
देखेंगे तो यहाँ से अभी ऑलमोस्ट ट्वेंटी डॉलर के आसपास हमारा इस ट्रेड में प्रॉफिट चल रहा है, जिससे कि मैंने बोला था नेक्स्ट ग्रीन कैंडल यहाँ पे बना सकता है। बट दोस्तों वन आवर के टाइम फ्रेम में अगर मैं यहाँ से आपको दिखाऊं तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे एक सपोर्ट एरिया था प्रीवियस, जो कि अब मार्केट के लिए रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पे बन चुका है। तो यहाँ पे अगर रेजिस्टेंस ले लिया तो फिर हमारे लिए एक प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। जैसे कि मैं यहाँ से अगर आपको एक रेजिस्टेंस एरिया ड्रॉ करके दिखाऊं तो ये लेवल, ये जो लेवल है, ये लेवल एक इम्पोर्टेंट लेवल है। अभी मार्केट इस लेवल का रेजिस्टेंस नहीं लेना चाहिए फ्रेंड्स। अगर इस लेवल का रेजिस्टेंस ले लिया तो जो भी हमारा यहाँ से अभी प्रॉफिट चल रहा है वो लॉस में भी कन्वर्ट हो सकता है। तो हमें ध्यान रखना है, ये एक रेजिस्टेंस लेवल भी है। अभी अगर हम देखें तो लगभग 80, 90, 20 डॉलर के आसपास ही यहाँ से प्रॉफिट चल रहा है। इस इसका ब्रेकआउट होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। अगर रेजिस्टेंस यहाँ पे ये ब्रेकआउट करता है तो इजीली हम यहाँ से हमारे टारगेट को अचीव कर पाएंगे। अगर ये रेजिस्टेंस यहाँ पे लेता हुआ नजर आया तो दोस्तों हमें ट्रेड को यहाँ पे क्लोज भी करना होगा। जी हाँ दोस्तों, ट्रेड को क्लोज भी करना होगा। अगर अभी देखें तो ऑलमोस्ट हमारा वन इस टू वन का टारगेट तो यहाँ पे अचीव हो गया है। तो अगर ऐसा हमें लगा कि हाँ यहाँ पे मार्केट रेजिस्टेंस ले रहा है तो फिर यहाँ से हम ज़्यादा देर तक हमारी ट्रेड को यहाँ पे होल्ड नहीं रखेंगे, देना है। तो let's see, देखते हैं यहाँ पे मार्केट किस तरीके से परफॉर्म करता है, क्या इस लेवल का रेजिस्टेंस लेता है या फिर नहीं लेता है, देखते हैं आगे। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं इस लेवल को मार्केट ब्रेकआउट नहीं कर पा रहा है, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे एफर्ट लगा रहा है। यहाँ से अगर मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन को यहाँ पे ड्रॉ कर दूं तो देखिए ये मैंने एक हॉरिजॉन्टल लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर दिया है। अब ये हॉरिजॉन्टल लाइन हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस लेवल का हॉरिजॉन्टल लाइन का अगर मार्केट ब्रेकआउट करता है तो फिर बाइंग में जा सकता है, मतलब हमारे टारगेट को हम इजीली अचीव कर सकते हैं। अगर इस लेवल का ब्रेकआउट नहीं कर पाया, हॉरिजॉन्टल लाइन का ब्रेकआउट नहीं कर पाया, तो फिर हम ये इस ट्रेड में ज़्यादा नहीं रहेंगे, इस ट्रेड को ज़्यादा होल्ड नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। काफ़ी ज़्यादा टाइम से मार्केट स्ट्रगल कर रहा है इस लेवल का ब्रेकआउट करने के लिए। बट दोस्तों आप देख सकते हैं मार्केट ब्रेकआउट नहीं कर पा रहा है। अभी हाँ, अगर हम प्रॉफिट की बात करें तो वही twenty dollar, twenty one, twenty three, twenty five dollar के आसपास भी हमारा प्रॉफिट चला गया था, लेकिन इससे ज़्यादा हमारा प्रॉफिट यहाँ पे नहीं हुआ। यहाँ पे अगर देखा जाए तो हमारा वन इस टू वन का टारगेट तो यहाँ पे अचीव लगभग लगभग हो ही गया है। तो यहाँ पे हम ट्रेड को भी एग्जिट कर देंगे अगर इस लेवल का ब्रेकआउट नहीं हुआ तो, उसमें ही समझदारी रहेगी दोस्तों, क्योंकि अगर हमने ट्रेड ज़्यादा होल्ड किया और नेक्स्ट कैंडल जैसे ही बनेगी तो यहाँ पे रेड कैंडल बनने के चांसेस 99% हैं। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि इस लेवल को मार्केट होल्ड कर रहा है, इस रेजिस्टेंस को मार्केट ब्रेकआउट नहीं कर पा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे और ज़्यादा हम वेट नहीं करेंगे, सिर्फ इस कैंडल का क्लोजिंग के लिए यहाँ पे इंतजार करेंगे। इस कैंडल का क्लोजिंग के बाद नेक्स्ट जो कैंडल बनेगी, हो सकता है फिर वो नेगेटिविटी शो कर दे, रेड कैंडल बन जाए तो एक ए शेप टाइप का भी यहाँ पे मार्केट बना सकता है। फिर जो भी हमारा प्रॉफिट यहाँ पे शो कर रहा है वो दोस्तों लॉस में भी कन्वर्ट हो सकता है, तो इसलिए हमें ध्यान देना है, हमारे प्रॉफिट को भी यहाँ पे बुक करना है। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ ही सेकंड में यहाँ पे कैंडल क्लोज होने वाली है, तो मैं यहाँ से क्लोज ऑर्डर यहाँ पे करके रखूँगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस लेवल का मार्केट ब्रेकआउट नहीं कर पाया, 21 डॉलर का यहाँ से अभी हमारा प्रॉफिट चल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आ, अपने प्रॉफिट को यहाँ पे बुक करना ही पसंद करूँगा। 22 डॉलर का प्रॉफिट यहाँ से चल रहा है और नेक्स्ट कैंडल यहाँ पे बनने ही वाली है फ्रेंड्स, बस टेन सेकेंड का यहाँ पे टाइम है, ठीक है। अभी 21 डॉलर का यहाँ पे हमारा प्रॉफिट चल रहा है, ठीक है। फाइव सेकेंड बाकी है, फाइव सेकेंड में हमारी ये नेक्स्ट कैंडल यहाँ पे परफॉर्म हो जाएगी, ठीक है। तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं गाइस यहाँ पे। दोस्तों नेक्स्ट कैंडल बन चुकी है और यहाँ पे मैंने ऑर्डर भी क्लोज कर दिया है। जैसे कि दोस्तों मैंने आपसे बोला था नेक्स्ट जो कैंडल बनेगी वो रेड कैंडल में परफॉर्म हो सकती है और अभी हमारा जो प्रॉफिट हमने बुक किया है सेवनटीन एट्टीन डॉलर मान लीजिए, ठीक है, सेवेंटी पॉइंट नाइन्टी टू यानी एट्टी डॉलर, एट्टीन डॉलर का प्रॉफिट यहाँ पे हम बुक कर पाए, छोटा सा प्रॉफिट हम बुक कर पाए दोस्तों। Twenty three twenty five dollar के आसपास हमारा प्रॉफिट हो गया था, बट छोटा सा प्रॉफिट हम बुक कर पाए क्योंकि दोस्तों यहाँ पे हमें निकलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। जैसे कि मैंने आपसे बोला था कि ये लेवल मार्केट के लिए एक इम्पोर्टेंट लेवल है, मार्केट यहाँ से रेड कैंडल बना सकता है, इस लेवल का मार्केट ब्रेकआउट नहीं कर पा रहा है। जैसे कि आप देख भी सकते हैं गाइस, यहाँ पे मार्केट ने रेड कैंडल ही बनाया है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम प्रॉफिट बुक नहीं करते तो जो हमारा प्रॉफिट चल रहा था वो लॉस में भी कन्वर्ट हो सकता था, इसलिए मैंने यहाँ से रिस्क नहीं उठाया। तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ से हम लॉजिक को समझ लेंगे, किस लॉजिक और किस कंफर्मेशन के साथ मैंने यहाँ से ट्रेड को प्लेस किया था, बार डायरेक्शन में क्या क्या रीजन है और किस तरीके से मैंने एक एनालाइज किया था। सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ पे मैंने अपनी ट्रेड को एग्जिट क्यों किया, ये लेवल इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है और मुझे पहले से कैसे पता चला कि ये यहाँ से मार्केट एक नेगेटिव कैंडल बना सकता है और मार्केट यहाँ पे डाउनफॉल कर सकता है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे इस लेवल के आसपास ये कैंडल इजीली आ सकती है। ये जो रेजिस्टेंस एरिया है ना, जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस टाइम यहाँ पे निकाला था कि प्रीवियस डेटा के आधार पे हमने निकाला था, ये मार्केट के लिए रेजिस्टेंस लेवल है, मार्केट यहाँ से फॉल कर सकता है और मार्केट यहाँ पे अभी रेजिस्टेंस भी ले रहा है। तो हमने क्या देखा, प्रीवियस डेटा को हमने एनालाइज किया, उसके बेस पे ये हमारा एक रेजिस्टेंस लेवल निकला सिंपल, ठीक है। चलिए अब यहाँ से हम लॉजिक को समझ लेंगे, किस लॉजिक के साथ मैंने ट्रेड को प्लेस किया था, क्या क्या रीजन था। सबसे फर्स्ट रीजन को समझेंगे। फर्स्ट रीजन काफ़ी सिंपल है दोस्तों, यहाँ पे मैंने एक छोटा सा रेजिस्टेंस एरिया यहाँ पे ड्रॉ किया था, ठीक है, ये छोटा सा रेजिस्टेंस, ठीक है, यहाँ पे इस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट। दोस्तों मैं एक सिंपल एनालाइज करता हूँ, यहाँ पे मैंने कोई भी इंडिकेटर जैसे कि यूज नहीं किया, सिर्फ एक रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट यहाँ पे यूज किया था, ठीक है। ये था मेरा reason number one. Reason number two क्या है? रीजन नंबर टू हमारा फिबोनाची का कंफर्मेशन। अब यहाँ से हम फिबोनाची कैसे ड्रॉ करेंगे, तो फ्रेंड्स यहाँ से बॉटम से टॉप तक हम फिबोनाची को ड्रॉ करेंगे कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पे फिबोनाची का कौन सा रिट्रेसमेंट लेवल नजर आ रहा है, तो फ्रेंड्स ध्यान दीजिए, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो फिबोनाची का 23% का एक लेवल आपको यहाँ पे नजर आएगा। जी हाँ दोस्तों, ये लेवल एक इंपॉर्टेंट लेवल है। मार्केट जब भी एक हैवी बुलिश देखने को मिलता है तो इस लेवल का मार्केट रिटेस्ट करता है, यानी सपोर्ट कह सकते हैं, सपोर्ट लेता है और अगेन यहाँ पे अपने ट्रेंड को कंटिन्यू करता है। सिंपल हमारा reason number two. Reason number three क्या है? रीजन नंबर थ्री काफ़ी सिंपल है। यहाँ पे मेरे पास ट्रेंड था, ठीक है, ट्रेंड को मैंने यहाँ पे फॉलो किया है। तो यहाँ पे ट्रेंड को किस तरीके से मैंने आइडेंटिफाई किया है, देखिए यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे, देखिए मार्केट ने यहाँ पे हायर हाई बनाया, ये मार्केट ने एक हायर लो बनाया, again higher high, again higher low, again market ने हायर हाई, और इसके बाद यहाँ पे हायर लो बनाया, और हायर लो बनाने के बाद जो प्रीवियस हायर हाई था इसका ब्रेकआउट सिंपल दोस्तों, यहाँ पे आपको ट्रेंड बाय ट्रेंड नजर आ रहा। तो यहाँ पे हमने जैसे ही मार्केट ने हायर लो बनाया, इसके बाद प्रीवियस हायर हाई था उसका जैसे ब्रेकआउट हुआ, हमने ट्रेड को प्लेस कर दिया। सिंपल रीजन नंबर थ्री। दोस्तों बहुत सारे लोग होते हैं जो बहुत सारे इंडिकेटर्स यूज करते हैं, लेकिन यहाँ पे हम सिंपल चार्ट रखते हैं, सिंपल एक एनालाइज करते हैं प्राइस एक्शन, ठीक है, यानी प्राइस को यहाँ पे आइडेंटिफाई करते हैं, प्राइस किस तरीके का स्ट्रक्चर कंप्लीट कर रहा है, इसके बेस पे यहाँ पे हम ट्रेड करते हैं। और देखिए दोस्तों ये लेवल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे मार्केट इजीली फॉल कर सकता है, ठीक है, यहाँ पे अभी रेड कैंडल बना रहा है, इजीली यहाँ से फॉल कर सकता है। तो इस तरीके से दोस्तों हमने एक सिंपल यहाँ पे एनालाइज किया था। यहाँ पे दोस्तों आज हम टारगेट के लिए वेट नहीं कर पाए, उसके लिए रियली सॉरी, क्योंकि देखिए यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लेवल था, तो यहाँ पे मुझे होल्ड करना ज़्यादा समझदारी नहीं लगा, तो मैंने यहाँ से अपनी ट्रेड को एग्जिट कर दिया। जैसे ही ट्रेड को यहाँ पे एग्जिट किया, देखा दोस्तों आपने मार्केट ने यहाँ पे रेड कैंडल यहाँ पे बना दी।
तो जो भी हमारा प्रॉफिट हमने बुक किया है शायद वो प्रॉफिट हमारा लॉस में भी कन्वर्ट हो सकता था, इसलिए दोस्तों मैंने अपना प्रॉफिट पहले ही बुक कर लिया है। आशा करता हूँ इस वीडियो से आपको बहुत कुछ लर्निंग को मिला होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर हिट करिए ताकि नेक्स्ट वीडियो आपसे मिस ना हो पाए। तो आज की इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर नए वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye दोस्तों।